आप किसी ऐसे IPO के बारे में खोज कर रहे हैं जिसका कनेक्शन कहीं ना कहीं बिग बुल rakeshjhunjhunwala से हो, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। नमस्कार, आप देख रहे हैं बिजनेस टुडे बाजार, मैं हूं साक्षी बत्रा। एक नया IPO स्ट्रीट पर आने वाला है जिसका सीधा कनेक्शन बिग बुल rakeshjhunjhunwala से है, क्योंकि रेखा rakeshjhunjhunwala की एक कंपनी अब IPO लेकर आने वाली है। जी हाँ, bazaar Style Retail ये एक ऐसी कंपनी है जिसने अपना डीआरएचपी फाइल कर दिया है सेबी यानी कि securities and exchange board of India के साथ, और ये जल्द ही अपना IPO लेकर आ सकती है। क्या है ये कंपनी? Bazaar Style Retail एक लीडिंग प्लेयर है retail स्पेस में, वैल्यू retail मार्केट में, खासतौर पर वेस्ट बंगाल और ओडिशा जैसे स्टेट्स में इसका सबसे ज्यादा प्रेजेंस है। इसके अलावा भी असम, बिहार, झारखंड, आंध्र प्रदेश, त्रिपुरा और उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ में भी इसकी अच्छी खासी प्रेजेंस है। इस नई कंपनी का जो IPO आने वाला है इसमें फ्रेश इशू भी होगा, ऑफर फॉर सेल भी होगा। फ्रेश इशू होगा 185 करोड़ का और ऑफर फॉर सेल होगा 1.68 करोड़ शेयर्स का, जिसमें प्रमोटर ग्रुप की कुछ कंपनियां और कुछ लोग अपना शेयर इसमें बेचते हुए नजर आएंगे। तो रेखा rakeshjhunjhunwala का जो स्टेक है वो भी इसमें बिकता हुआ नजर आएगा ऑफर फॉर सेल के जरिए। 27.2 लाख के शेयर्स का सेल रेखा rakeshjhunjhunwala इस अपने IPO में करेंगी। इसके अलावा इंटेंसिव सॉफ्ट शेयर भी 22.4 लाख शेयर्स बेचेगा, 14.9 लाख शेयर्स इंटेंसिव फाइनेंस बेचेगा, 13.1 लाख शेयर्स चंदूरकर इन्वेस्टमेंट्स बेचेंगे और बाकी और भी कई प्रमोटर शेयर होल्डर्स हैं जिन्होंने ओएफएस के जरिए अपने स्टेक को पेयर करने के लिए सोचा है। अब ये याद रखिए कि जब बिग बुल rakeshjhunjhunwala का देहांत हुआ था तो उनके पोर्टफोलियो में जितने भी स्टॉक्स थे उनका हिस्सा नॉमिनेट हो, हो गया, उनकी वाइफ के पास चला गया, यानी कि रेखा झुनझुनवाला के पास चला गया। और ख़ास तौर पर अब रेखा rakeshjhunjhunwala इस कंपनी में सारी हिस्सेदारी जो rakeshjhunjhunwala के पास अर्स्टवाइल थी वो होल्ड करती हैं और उनमें से 27 लाख शेयर्स के आसपास वो यहाँ ओएफएस के ज़रिए बेचती हुई नजर आएंगी। तो जो कंपनी का फ्रेश इशू है 185 करोड़ का, उसमें से कुछ एक हिस्सा रीपेमेंट के लिए इस्तेमाल होगा, डेट के पेमेंट्स के लिए, कॉर्पोरेट जनरल पर्पसेस के लिए होगा। साथ ही कंपनी के लिए जो बुक बिल्डिंग मैनेजर्स तय हुए हैं, Axis Capital, Intensive Fiscal Services और जेएम फाइनेंशियल, ये बुक रनिंग मैनेजर्स होंगे। लिंक इन टाइम इसका रजिस्ट्रार होगा। फिर कंपनी ऑलरेडी सोच रही है कि इस IPO को लाने के बाद भी कई और ज़रियों से भी पैसा रेस करने के लिए, जैसे कि प्राइवेट प्लेसमेंट के ज़रिए, राइट्स इशू के ज़रिए, प्रेफरेंशियल ऑफर के ज़रिए भी कुछ 37 करोड़ के आसपास का जो फंड रेस है वो कंपनी इन मेथड से भी लेने का सोच रही है। लेकिन खास तौर पर से जो फ्रेश इशू के प्रोसीड्स होंगे उनका इस्तेमाल डेट के पेमेंट्स के लिए इस्तेमाल होगा। अब कंपनी की फिस्कल पोजीशन कैसी है, यानी कि कंपनी के फाइनेंशियल।
कहते हैं ये भी जान लीजिए। कंपनी ने एफ वाई ट्वेंटी थ्री यानी कि फिस्कल ईयर 2023 में एक प्रॉफिट पोस्ट किया था 5 करोड़ के आसपास का, जो कि पिछले साल के मुकाबले नेट लॉस से बढ़कर प्रॉफिट में आया था। पिछले साल 8 करोड़ का लॉस था, फिर वहां से बढ़कर 5 करोड़ का प्रॉफिट आया। अब रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस 43% बढ़ते हुए नजर आए हैं। पिछले साल 550 करोड़ का रेवेन्यू था कंपनी का और इस बार 788 करोड़ का एफ वाई ट्वेंटी थ्री में रेवेन्यू देखने को मिला है। As of December thirty first twenty twenty three company के कितने स्टोर्स हैं? 153 स्टोर्स कंपनी ऑपरेट करती है, 140 सिटीज़ में कंपनी की प्रेजेंस है और retail मार्केट में खासतौर पर जो वैल्यू retail मार्केट है उसमें कंपनी की अच्छी खासी प्रेजेंस है। तो ये एक नए IPO के बारे में मैंने आपको बताया, bazaar style retail, जिसके बारे में आगे और डिटेल्स आएंगी कि कंपनी कब तक ये इस IPO को लेकर आ सकती है। पहले सेबी की मंजूरी होगी क्योंकि अभी डीआरएचपी फाइल हुआ है सेबी के पास। यहाँ से सेबी से मंजूरी मिलते ही कुछ एक महीनों में इस नए IPO के बारे में भी आपको और डिटेल्स मिल सकती है। लेकिन अगर आप बहुत ही गौर से, अ, rakeshjhunjhunwala को फॉलो करते हैं तो इस नए आने वाले IPO को अपने वॉच लिस्ट में डाल लें और इसके बारे में सारी जानकारी जैसे जैसे डेवलपमेंट्स आएंगी वो आपको बिजनेस टुडे बाजार पर मिल जाएंगी। इसीलिए तो कहती हूँ इस, अ, वीडियो को आप लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस, अ, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तब तक के लिए नमस्कार।